Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. Physics चल रहा है और जो टॉपिक आज देखेंगे हम लोग वो है डायोड वाल्व। डायोड वाल्व क्या होता है आज इसको समझेंगे और बेहतरीन ढंग से समझेंगे। आपसे बस एक रिक्वेस्ट है, अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है। और ऐसा मान के चलिए अगर आप आज इस वीडियो को देखते हैं तो इसके बाद डायोड वाल्व से संबंधित कोई भी चीज़ में आपको परेशानी नहीं होगी, साथ ही साथ आप किसी को पढ़ाने में भी सक्षम हो पाएंगे। तो चलिए आगाज करते हैं आज की वीडियो का। डायोड, डायोड वाल्व क्या होता है, डायोड वाल्व क्या होता है, यहां पर देखिए दो फिगर है, एक यहां पर देख रहे हैं और एक यहां देख रहे हैं। रियल फिगर जो है डायोड वाल्व की ये फिगर है, डायोड जो है ये वाली होती है, लेकिन तो फिर ये क्यों बनाया है? ये इसलिए बनाया गया है कि इस फिगर में जो डायोड की जो कनेक्शन होती है उसको समझने के लिए ये फिगर पर्याप्त है, मतलब कि इसके द्वारा आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है। लेकिन अगर डायोड को आप बाहर से देखेंगे तो उसकी संरचना इस प्रकार की होती है। ये जो बल्बनुमा आकृति है, जो एक बल्ब जैसी देखने में है, ये इस तरह की आकृति डायोड की होती है। और यहाँ पर जो है इसके कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। इसलिए जितना हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें ज़्यादा ये वाला फिगर देखने के लिए मिलता है, लेकिन वो बाहर से देखने में ऐसे होता है। इसी चीज़ को इसमें शिफ्ट किया गया, हम इसको समझेंगे बेहतरीन ढंग से इसमें। तो ये जो है मूल रूप से जो आपका उष्मायनिक जो ये है उसी पर बेस्ड है, है ना, जिसको आप कह सकते हैं कि उष्मायनिक उत्सर्जन जो आयनिक मतलब कि उष्मायनिक जो इमिशन है उस पर बेस्ड ही है और उसी से संबंधित है, इसलिए उसी टॉपिक के बगल में इसको हम लोग पढ़ रहे हैं। तो इसमें क्या है, सबसे पहले इसमें इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है, जो कि आप जानते हैं कि उष्मायनिक उत्सर्जन में होता है कि किसी धातु की पतली तार को या फिर किसी फिलामेंट को या जिसको तंतु बोलते हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, एक वैक्यूम वाले चीज़ में रखते हैं और उसमें रख करके जो है उससे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है। ये चीज़ हम लोग पढ़ चुके हैं। तो वही काम इसमें भी होता है। इसमें अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर एक जो ऊपर में एनोड जैसी बनी हुई है, देखिए डायोड को डायोड इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं। दो इलेक्ट्रोड क्या है, एक इलेक्ट्रोड है एनोड और एक है कैथोड। तो एनोड पर जो है ये एक प्लेट के रूप में होता है और जो कैथोड पर है ये एक फिलामेंट होता है। आप फिगर देख पा रहे होंगे, यह एक प्लेट है जिसको एनोड बोल रहे हैं और यह जो ये फिलामेंट नुमा आकृति है ये कैथोड है। तो ये दोनों चीज का दो अलग अलग इलेक्ट्रोड बना हुआ होता है और दो इलेक्ट्रोड होने की वजह से ही इसको डायोड बोलते हैं, है ना। तो अब देखिए यहां पर ये जो लाल वाला आप देख रहे हैं ये फिलामेंट को दिखा रहा है और रेड वाला ये प्लेट बता रहा है, ठीक है। और ये जो गोल जैसी ये आकृति है ये एक वैक्यूम है, पूरी तरह से बंद, मतलब निर्वात में ये रखा गया है, है ना। ये जो प्लेट है एनोड वाली और जो कैथोड वाली फिलामेंट है इसको निर्वात में रखा गया है, अर्थात वैक्यूम में रखा गया है। वही चीज यहां पर आप देखिए, ये जो कांच का वाल्व लिखा हुआ है, मतलब ये जो बाहरी आकृति है ये कांच के वाल्व की है। हम इसमें समझेंगे दोनों ही चीजों को सेम टू सेम, पहले समझ लीजिए क्या क्या है, फिर हम इसको आगे लेके बढ़ेंगे।
वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि नॉलेज है इसमें। तो अब यहाँ पर अगर कांच का वाल्व है, इसी तरह यहाँ भी ये एक वाल्व, वाल्व को दिखाया गया है। ये फिगर हम इसको ए नाम दे देते हैं और इसको फिगर बी नाम दे देते हैं ना, तब आपको बताने में आसानी होगी। तो फिगर ए में और फिगर बी में सेम चीज है, इसी चीज को यहाँ बताया गया है। अब देखिए यहाँ पर जो एनोड के रूप में प्लेट था वो यहाँ पर एनोड प्लेट जो पी है ये वाली, ये एनोड प्लेट है। अब देखिए एनोड प्लेट पी किसको बोल रहे हैं, ये जो एक आप यहाँ पर यह एक बेलनाकार, ये जो एनोड प्लेट पी होती है ये एक बेलनाकार चदरे टाइप की, जैसे मान लीजिए कि इसको हम समझाने के लिए अगर इस्तेमाल करना चाहेंगे तो जैसे देखिए ये है, तो सबसे पहले जो बाहरी आवरण है ये तो कांच का वॉल्व हो गया, ये एनोड प्लेट जो है ये ऐसे होता है बेलनाकार, ऐसे बेलन बेलनाकार, और इसके मिडिल में जो है आपका वो है कैथोड के, जो कैथोड जो के होता है ये ऐसे इसमें रहता है कि ये टच नहीं करता है लेकिन ये दूरी पर रहता है, ऐसा बना करके आप फिगर देख पा रहे होंगे, ये इसके अंदर में इन रहता है ऐसे, लेकिन कोई किसी में टच नहीं करता है। इस तरह से जो है ये, ये जो आप बाहरी प्लेट जो है ये वाला जो आप गोल देख रहे हैं ये क्या है, ये आपका एक बेलनाकार है, है ना। इसको आप कह सकते हैं बेलनाकार वाल्व के रूप में, या फिर अभी हम इसको थोड़ा अच्छे से बताएंगे। यह एक बेलन है और ये वाला जो यहाँ पर पॉइंट ये वाला है, ये लाइन जो आप देख रहे हैं, ये लाइन जिसमें सटा हुआ ये वाला है आपका कैथोड के, है ना, ये कैथोड के है। और अंदर में जो डॉट डॉट करके लाइन है ये फिलामेंट है, अंदर में जो डॉट डॉट वाली लाइन है ये फिलामेंट है। तो तीन चीज है यहाँ पर, एक फिलामेंट हो गया जिसको आप तंतु या फिलामेंट कहिए, ये अंदर वाली, और उसके बाद जस्ट बाहरी परत जो हो गया ये आपका कैथोड के हो गया, और इसके बाहर जो ये एक बेलना, ये जो ऐसे गोल करके ऐसे देख रहे हैं ये एक बेलनाकार रूप है, है ना, जिसको कि आप एनोड प्लेट बोलते हैं, वो ऐसे बेलनाकार है, ऐसे ऐसे बेलन, बेलन के आकार का है। तो यही जो ऐसे फिगर बना हुआ ये बेलन के आकार का है। तीन चीज है और बाहर में कांच का वॉल्व है, इसमें भी कांच का वॉल्व है, एनोड है, कैथोड है, फिलामेंट है, सब सब चीज है। चलिए अब इसको देखते हैं तो क्या है, यह वाल्व जो होता है, जो डायोड वाल्व होता है, यह ऊष्मायनिक उत्सर्जन की क्रिया पर आधारित है। ये किस पर है, तो ऊष्मायनिक उत्सर्जन, ऊष्मायनिक उत्सर्जन, इसको हम लोग पढ़ चुके हैं अगले वीडियो में, है ना। ऊष्मायनिक उत्सर्जन की क्रिया पर आधारित है, ऊष्मायनिक उत्सर्जन की क्रिया पर आधारित है, है ना। कौन, डायोड बल्ब। तो यह भी आपसे ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है, ध्यान रखते चलिएगा। क्या पूछा जा सकता है कि डायोड बल्ब जो है वह किस क्रिया पर आधारित है, तो ऊष्मायनिक उत्सर्जन की क्रिया पर जो है यह डायोड बल्ब आपका आधारित है। इसका निर्माण 1904 में हुआ। कब निर्माण हुआ, तो 1904 है ना, 1904 में इसका आविष्कार हुआ, निर्माण हुआ। और निर्माणकर्ता कौन थे, तो इंग्लैंड के एक वैज्ञानिक थे, है ना, इंग्लैंड के वैज्ञानिक जो है, है ना, इंग्लैंड के वैज्ञानिक थे John Ambrose Fleming, जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग, इन्होंने इसका आविष्कार किया था, John Ambrose Fleming. Diode valve का आविष्कार इन्होंने किया था, जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग ने, ठीक है। और क्या है, इसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं, इसलिए इसको डायोड कहा गया। ये तो हमने आपको बता ही दिया। एक इलेक्ट्रोड जो है प्लेट के रूप में होता है और एक दूसरा इलेक्ट्रोड जो है वो फिलामेंट के रूप में होता है। ये बात भी आपको याद रखनी चाहिए। इसमें कांच का एक वॉल्व होता है, है ना। ये कांच का वॉल्व, ये हम बार बार बोल रहे हैं कांच का वॉल्व, कांच का वॉल्व। ये कांच के वॉल्व का मतलब क्या होता है? कांच का मतलब आप जानते हैं, वॉल्व का मतलब क्या होता है? वॉल्व एक ऐसी युक्ति है जिसमें इधर से जाने का तो रास्ता होता है लेकिन उधर से आने का रास्ता नहीं होता। ये मतलब ऐसा डिफिनेशन नहीं है, मतलब कि जैसे मान लीजिए हम साइकिल के ट्यूब में हवा देते हैं तो हवा जब आप दीजिएगा इधर से हवा पास हो जाएगी, लेकिन ट्यूब में जाने के बाद हवा बाहर अपने आप नहीं आता है। तो ऐसे चीज़ों को वॉल्व बोलते हैं। या फिर मान लीजिए जब चापाकल में वाशर लगाते हैं, चापाकल चलाते हैं, तो जब जब आप ऊपर से दबाते हैं हैंडल को तो क्या होता है, नीचे से जब पानी को खींचा जाता है तो सबसे नीचे वाला जो वाशर होता है वो ऐसे हटता है, फिर पानी ऊपर आता है, फिर जैसे ही पानी ऊपर आता है ये वाशर ऐसे लॉक कर देता है। तो ये वॉल्व का काम हुआ, मतलब कि जिसमें एक ऐसा माध्यम हो जिससे आप उसके अंदर तो जा सकते हैं लेकिन उससे बाहर नहीं आ सकते हैं। इस तरह की जो सुविधा होती है। इसमें भी जो है एनोड से कैथोड में अभी हम, हम इसको देखेंगे तो ऐसी चीज़ों को वॉल्व बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम वॉलीबॉल में हवा देते हैं तो इधर से जब हवा दिए तो वो क्या हो गया, अंदर में लॉक हो गया, और अंदर हवा जाने के बाद फिर क्या होती है, लॉक हो जाती है। इसका मतलब उसको वॉल्व कहेंगे, जिसमें एक रास्ता जाने का हो लेकिन उधर से आते समय वो लॉक हो जाती है, हाँ, निकलते समय वो लॉक हो जाता है वो दरवाजा, तो वो चीज़ें वॉल्व कहलाती है। तो कांच का वॉल्व का मतलब यही हुआ कि यह जो है पूरी तरह से पैक होता है और जब इसमें एक बार जो आप इन कीजिएगा फिर उससे बाहर नहीं, नहीं, इस तरह इस तरह करके ऐसी चीज़ों को हम लोग क्या बोलते हैं, तो वॉल्व भी, भी बोलते हैं। और इस वॉल्व में पूर्ण निर्वात उत्पन्न करके तंतु तथा प्लेट इस प्रकार रखा जाता है कि वे स्पर्श ना करें। अब क्या किया, इस वॉल्व को पूरी तरह से क्या कर दिया, यहां लिख देते हैं वॉल्व को क्या किया जाता है, तो वॉल्व को पूरी तरह निर्वात की जाती है, वॉल्व को पूरी तरह वैक्यूम या निर्वात की जाती है, जो आप समझिए वॉल्व को पूरी तरह निर्वात की जाती है, निर्वात रखी जाती है, जो भी आप समझिए। मतलब क्या, ये समझना सिर्फ ये है कि इसके अंदर कुछ भी एयर नहीं रहेगा, ये वैक्यूम रहेगा, है ना, मतलब कि निर्वात रहेगा। तो वल्व को पूरी तरह से निर्वात की जाती है। और क्या होता है, एक तंतु मतलब एक फिलामेंट और प्लेट को इस प्रकार लगाया जाता है, साथ ही फिलामेंट या जिसको आप हिंदी में तंतु बोल सकते हैं, साथ ही फिलामेंट और प्लेट को, फिलामेंट और प्लेट को इस प्रकार लगाया जाता है कि वो एक दूसरे को टच ना करे, इस प्रकार, इस प्रकार रखा जाता है या लगाया जाता है, इस प्रकार रखा जाता है कि वो टच ना करे या एक दूसरे को टच ना करे, वो टच ना करे या एक दूसरे को टच ना करे। देखिए अब इसमें क्या कर दिया, एक प्लेट को और एक फिलामेंट को। यहां पर देखिए, अब यहां पर प्लेट और फिलामेंट को समझिए पहले कौन कौन सा है। तो ये हो गया एनोड प्लेट, ये वाला जो बाहरी, ये जो आप एनोड प्लेट किसको बोल रहे हैं, जो कि आपका ऐसे जो ये जो आप देख पा रहे होंगे फिगर में ऐसे करके जो बना हुआ है बेलनाकार है ना, ऐसे बेल, बेलन के आकार का जो बना हुआ है, ये है आपका एनोड प्लेट, ये है एनोड प्लेट। तो एनोड प्लेट और कैथोड वाला जो के वाला है वो ये वाली लाइन है, है ना। ये जो पूरी तरह से लिखी, पूरी तरह से जो आप देख पा रहे होंगे पूरा, ये जो पूरा ब्लैक लाइन खींचा गया है, ये वाला आपका कैथोड। देखिए हम इसको थोड़ा सा इस पर अंडरलाइन करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कौन सा कैथोड प्लेट है। ये वाली कैथोड है, देखिए हम इतना सा इसको डीप कर देते हैं, है ना। ये लाइन जो आगे नीचे, ये कैथोड लाइन है, है ये कैथोड के लाइन है, और ये जो बाहर वाला ये जो आवरण है इसको एनोड प्लेट बोल रहे हैं। देखिए हम इसको रेड कर देते हैं तब आपको समझ में आएगा एनोड प्लेट कौन सा। ये वाला जो है एनोड प्लेट है, है ना, जिसको हम रेड कर रहे हैं, ये इतना सा पूरा एनोड प्लेट है। एनोड प्लेट का मतलब क्या है, ये एक बेलनाकार प्लेट के रूप है, पूरा इस तरह से इधर इधर भी इस तरह से बना हुआ है ना। यह एक प्लेट के साइज का है, इसे ऐसे पूरा एकदम बेलनाकार ऐसे बना हुआ रहता है। ये पूरा भरना पड़ेगा हमको, समझ लीजिए, ये समझाने के लिए हम बस इसका इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तक जैसे देखिए हम इसको रेड कर देते हैं, आपको समझ में आ जाएगी कि हम क्या बता रहे हैं। ये पूरा भरा जाएगा। तो यह जो है एक बेलनाकार प्लेट नुमा होती है आकृति, और इसके अंदर में यह जो है सेट रहता है ऐसा, लेकिन प्लेट और जो ये वाला है फिलामेंट टच नहीं करता है। ऐसा होता है ये एनोड प्लेट और यहाँ पर ये कैथोड वाला ये ब्लैक और फिलामेंट वाला ये अंदर वाला जो लाइन ये हाफ हाफ किया हुआ ये फिलामेंट है। तो इस तरह करके रखा जाता है कि फिलामेंट और प्लेट एक दूसरे रखा जाता है कि वो टच ना करे, एक दूसरे से क्या हो, सर्वथा अलग हो, वो एक दूसरे को टच ना करे। और इस बल्ब का तंतु धातु का बना हुआ एक तार का होता है। इस बल्ब का जो तंतु है, जो फिलामेंट होती है, ये फिलामेंट क्या होता है, एक धातु के तार का बना होता है। फिलामेंट जानते ही हैं आप किसका होता है, धातु के तार का। इसको ऐसे जो आप इसको दिखाते हैं, है ना, फिलामेंट, तो ये ये सिंबल जिसका होता है, तो ये क्या है, एक धातु के तार का बना होता है फिलामेंट। और क्या है, जिसे गर्म करने पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है ना, इसे गर्म करने पर किसको, तो यह जो धातु का बना हुआ, जो तार का बना हुआ जो फिलामेंट है, है ना, इसको जब गर्म करते हैं तो उससे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है। फिलामेंट जब गर्म होगा तो उससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा। यहां पर देखिए ये जो फिलामेंट है, ये जो कैथोड जिसका नाम दिया गया है, इसको जब हीट किया जाता है तो इसको हीट कैसे किया जाएगा, यहाँ जो बैटरी लगाई गई है इसके माध्यम से ये हीट होता है। और जब भी हम इसमें हीट करने का नाम बोलेंगे तो आप समझिएगा, अगर इस प्लेट को, यहाँ जो एनोड प्लेट है इसको अगर हीट करना होगा तो यहाँ बैटरी लगा देंगे, ये ये बैटरी ऑन करेंगे, ये हीट होगा।
और अगर इसको हीट करना होगा तो यहाँ पर ऑन करेंगे, ये हीट हो जाएगा। तो दोनों को ही हीट किया जाता है, इसमें मतलब गर्म किया जाता है। तो यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं हीट करने का, जिससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होगा, तो ये कैथोड प्लेट का, अर्थात हम फिलामेंट वाले प्लेट की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इसमें क्या लिखेंगे कि इस वाल इस बल्ब का तंतु धातु के तार का बना होता है, जिसे गर्म करने पर, है ना, इसे गर्म करने पर गर्म करने पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है, है ना। गर्म करने पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है, मतलब इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। अब इससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू हो जाएगा, है ना, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होना शुरू हो जाता है। इस तंतु को कैथोड भी कहते हैं। इस तंतु को क्या कहते हैं, कैथोड। इस तंतु को कैथोड बोलते हैं ना। अंत तक बने रहिएगा, पूरी तरह से आप अच्छा समझ जाइएगा। ये जो कैथोड है, इस तंतु को कैथोड कहते हैं। अब वहां देखिए आप फिगर में, है ना, इसी तंतु को हम लोग कैथोड बोल रहे हैं। यहाँ पर ये कैथोड है, या फिर अगर यहाँ देखिएगा तो ये वाला कैथोड है, जो ब्लैक ब्लैक किया हुआ लाइन है, ये कैथोड है, है ना, इसको कैथोड भी कहते हैं। डायोड बल्ब का प्लेट निकेल धातु से बने हुए बेलन का होता है, है ना। देखिए डायोड, डायोड बल्ब का जो प्लेट है, डायोड बल्ब का प्लेट, डायोड बल्ब का प्लेट ये किसका होता है, तो निकेल धातु का होता है। ये वाला प्लेट जो है ये निकेल धातु का बना होता है। यही प्लेट जो जो आप कैथोड प्लेट की बात करते हैं, ये किसका होता है, तो निकेल की बनी होती है। तो डाई सॉरी सॉरी कैथोड तो आपका ये वाला हो गया, एनोड प्लेट की बात हो रही है, है ना। एनोड प्लेट जो होता है, ये जो एनोड प्लेट है बाहर वाली जो बेल, बेलनाकार है, इस एनोड प्लेट जो जो ये एनोड प्लेट बनी होती है निकेल धातु की बनी होती है। तो डायोड बल्ब का प्लेट है ना, डायोड बल्ब का प्लेट निकेल धातु से बना होता है, निकेल धातु, निकेल धातु का बना होता है, निकेल धातु से बने बेलन के रूप में होता है, ये भी लिख सकते हैं, निकेल धातु से बने बेलन के रूप में होता है, बेलन के रूप में होता है। बेलन वही जो अभी हम समझा रहे थे आपको, बेलन के रूप में कैसे होता है, जैसे ये वाला यहाँ पर लाल देख रहे हैं, ये ऐसे होता है, यह जो है ऐसे टाइप से, ये होगा बेलन के रूप में ऐसे। तो वही चीज़ यहाँ जो ये रेड वाला है, और जो इसी रेड को अगर हम नीचे तक खींच देंगे ऐसे यहाँ तक, तो ये पूरा बेलन का रूप है, है ना, ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, बेलन हो जाएगा। और यही आपका क्या है, तो आपका एनोड प्लेट है, ये है एनोड प्लेट, है ना, ये एनोड प्लेट देख रहे हैं ना, ये बेलन के रूप में, ये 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 जो लाइन ऐसे गई है, ये पूरा एनोड प्लेट है, बेलन, है ना, ये पूरा बेलन के रूप में एनोड प्लेट है। चलिए ठीक है, तो रूप में होता है। अब देखिए इस डायोड बल्ब के प्लेट को धन विभव देकर, इस डायोड प्लेट, जो डायोड प्लेट है, ये डायोड प्लेट मतलब ये जो एनोड का जो प्लेट है ये वाला, इस पर क्या होता है लिख देते हैं, इस डायोड बल्ब के प्लेट पर, है ना, इस डायोड वाल्व है ना, इस डायोड बल्ब के प्लेट को, इस डायोड बल्ब के प्लेट को धन, धन विभव देकर, धन विभव देकर कैथोड से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन को आकर्षित किया जाता है। धन विभव देकर कैथोड से, धन विभव देकर कैथोड से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन, कैथोड से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन, समझेंगे तुरंत अभी इसको, है, है ना, इलेक्ट्रॉन को आकर्षित किया जाता है, को आकर्षित किया जाता है, आकर्षित किया जाता है। देखिए क्या कहा कि इस डायोड बल्ब के प्लेट को धन विभव देकर, ये जो डायोड बल्ब का प्लेट है, यहां जो देख रहे हैं ना प्लेट जो है, इस प्लेट को धन विभव देकर, है ना, डायोड के प्लेट को धन विभव देकर कैथोड से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन को आकर्षित किया जाता है। ये जो कैथोड से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होगा, है ना, यहां से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा, यह जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ये क्या करेगा, जैसे ही डायोड बल्ब के प्लेट को धन विभव देंगे, ये जो डायोड बल्ब का प्लेट है, इस पर अगर हम यहाँ से जब इसको चार यहाँ से ऑन करेंगे तो यहाँ क्या होगा, धन विभव आएगा। और जब यहाँ धन विभव आएगा, है ना, पॉजिटिव पोटेंशियल आएगा, तो ये क्या करेगा, यहाँ की जो इस कैथोड पे आई हुई इलेक्ट्रॉन है इसको क्या करेगा, ऊपर की तरफ खींच लेगा। आप जानते हैं कि दो अलग अलग चार्ज एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो जैसे ही यहाँ पर कैथोड पर इलेक्ट्रॉन निकलेगा, यहाँ हम ई लिख देते हैं इलेक्ट्रॉन निकलने का मतलब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होगा, इधर से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होगा, है ना, ये इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहा है कैथोड से, और यहाँ जैसे ही इस पर हम ऑन करेंगे इस प्लेट को, तो ये, ये जो डायोड बल्ब का जो प्लेट है, यहाँ जैसे धन आवेश देंगे तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को यह अपनी तरफ खींच लेगा। यहाँ पर अगर पॉजिटिव लिख देते हैं, यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ जब धन आवेश दिया गया तो ये इलेक्ट्रॉन को क्या कर लेता है, देकर कैथोड से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन को आकर्षित किया जाता है। इस पर धन विभव, एनोड पर धन विभव दी जाती है और कैथोड से क्या होती है, इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित की जाती है। यही घटना सेम टू सेम यहाँ भी होती है। यहाँ पर क्या होता है, यह जो एनोड प्लेट है, है ना, ये जो हम इसको अभी, अभी पूरा दिखा रहे थे, ये जो एनोड प्लेट है, इस पर क्या होती है, जैसे ही आप एनोड प्लेट पर, इस प्लेट पर क्या करते हैं, यहाँ पर धन विभव देते हैं, धन विभव देते हैं, तो जो कैथोड वाला है इस पर इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होने से क्या करता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है, और यहाँ पर ये वाला जो धन विभव है ये इसको अट्रैक्ट कर लेता है। ये जो रेड वाला है इस ब्लैक वाले को अपनी तरफ खींच लेता है। रेड कलर जो है ये आपका एनोड प्लेट है और जो ब्लैक कलर है ये कैथोड प्लेट है। तो कैथोड के कैथोड इलेक्ट्रोड पर जब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है तो ये रेड वाला जो एनोड प्लेट है ये उसको अपनी तरफ आकर्षित कर लेता है। कब? जब हम एनोड प्लेट को धन विभव देते हैं। यहाँ जो बैटरी लगा के दिखाने का मतलब क्या हुआ, यहाँ जैसे ही आवेश देंगे यहाँ का पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, इस कैथोड के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसलिए इसे एनोड भी कहते हैं। तो इसीलिए तो इसको एनोड कहते हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, एनोड भी कहते हैं।
अब देखिए, जब कैथोड को गर्म किया जाता है तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है। कैथोड को गर्म किया जाता है तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है। जब कैथोड, ये तो हमने पहले ही कहा था क्या कि यह जो है एक ऊष्मायनिक उत्सर्जन है। तो इसमें क्या होता है, जब कैथोड को गर्म किया जाता है, जब कैथोड को गर्म किया जाता है तो इससे क्या होता है, तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है। तो उससे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन, तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन जो है उससे बाहर होता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है। और इसी इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, एनोड अट्रैक्ट करता है। और ये इलेक्ट्रॉन कैथोड के चारों ओर जमा हो जाता है, जिसे अंतराकशी आवेश कहते हैं, है ना। और जब यह इलेक्ट्रॉन, और जब यह इलेक्ट्रॉन, और जब यह इलेक्ट्रॉन कैथोड प्लेट पर, है ना, और जब यह इलेक्ट्रॉन कैथोड के चारों ओर जमा हो जाता है, कैथोड के चारों ओर जमा हो जाता है, तब हम लोग इसको क्या बोलते हैं, तो इसको कहा जाता है अंतराकशी आवेश। अंतराकाशी, अंतराकाशी आवेश, इसको क्या बोला जाता है, अंतराकाशी आवेश, या इंग्लिश में कहिएगा तो स्पेस चार्ज। क्या बोलता है, स्पेस चार्ज। तो अब आपको यहां से यह भी समय समझ में आ गई होगी कि स्पेस चार्ज क्या होता है या अंतराकर्षी आवेश क्या होता है। तो जब आप, है ना, जब इलेक्ट्रॉन क्या होता है कि कैथोड के चारों तरफ जमा हो जाता है, जब कैथोड को हीट की जाती है और उसको वैक्यूम ट्यूब में रख करके हीट की जाती है तो उससे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है। क्या उस फिलामेंट से या उस तंतु से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है, जिसको हम लोग कैथोड बोल रहे हैं। तो इससे जब इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा तो वह क्या होगा, ये जो फिलामेंट तंतु वाली प्लेट है इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन जमा हो जाता है और इलेक्ट्रॉन के जमा होने की इस घटना को अंतराकर्षी आवेश या स्पेस चार्ज कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जब प्लेट को धन विभव दिया जाता है, अब क्या करेगा, अब इस प्लेट को धन विभव देगा। जब प्लेट को धन विभव दिया जाता है, जब प्लेट को धन विभव दिया जाता है, अब क्या करेंगे, जब प्लेट पर धन विभव देंगे ना, जब प्लेट को धन विभव दिया जाता है तो इलेक्ट्रॉन प्लेट की ओर आकर्षित हो जाता है। तो इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन प्लेट की ओर आकर्षित हो जाता है, इलेक्ट्रॉन प्लेट की ओर आकर्षित हो जाता है। यही तो कहानी है, प्लेट की ओर आकर्षित हो जाता है। जैसे ही धन देंगे वो क्या होगा, प्लेट की ओर आकर्षित हो जाएगा, जिससे प्लेट और तंतु का परिपथ पूरा हो जाता है।
जिससे प्लेट और तंतु, जिससे प्लेट और तंतु का परिपथ पूरा हो जाता है, का परिपथ पूरा हो जाता है। और यही तो हमारा काम था कि यही परिपथ पूरा हो जाना है, ये परिपथ पूरा हो जाएगा, काम हो जाएगा, है ना, जिससे प्लेट और तंतु का परिपथ पूरा हो जाता है, ठीक है ना। और धारा प्लेट से तंतु की ओर बहने लगती है, और धारा प्लेट से तंतु या फिलामेंट जो लिखना है, और धारा प्लेट से फिलामेंट या तंतु की ओर बहने लगती है, या तंतु की ओर बहने लगती है। अब धारा का प्रवाह होना शुरू हो गया है ना, बहने लगती है। इसे प्लेट धारा कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? इसे प्लेट धारा। इसे क्या बोलते हैं? इसे प्लेट धारा कहते हैं, क्योंकि ये प्लेट से आ, किस तरफ आती है? प्लेट से फिलामेंट की ओर, इसलिए क्या कहा, इसलिए इसे प्लेट धारा कहते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि प्लेट धारा क्या है, तो आप क्या कहेंगे? प्लेट धारा क्या होता है? देखिए प्लेट धारा जो है, है ना, जब फिलामेंट को हीट किया जाता है किसी कांच के आ, आ, मतलब कि कांच के वैक्यूम वातावरण में रह करके जब उसको हीट किया जाता है तो क्या होता है, उस फिलामेंट से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होना शुरू हो जाता है। और जब उस फिलामेंट पर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन जमा हो जाते हैं तो उसको अंतराकर्षी आवेश कहते हैं, है ना। और फिर क्या कर किया जाता है कि जो प्लेट है उस प्लेट को भी जब करंट दी जाती है तो उसमें क्या होता है, धन आवेश आता है उसके प्लेट पर, और वो फिलामेंट के चारों तरफ आए हुए इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। और यही हमारा मकसद होता है कि ये आकर्षित कर ले। तो जैसे ही आकर्षित करता है तो धारा क्या होती है, प्लेट से फिलामेंट की ओर। ये ये बात याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में आपको फंसा लेगा। डायोड में जो होता है धारा एनोड से कैथोड, सब में एनोड से कैथोड की ओर जाती है, लेकिन यहाँ प्लेट से फिलामेंट की ओर, ये बात याद रखिएगा। ये पॉजिटिव चार्ज है, ये निगेटिव चार्ज है, ये जैसे ही अट्रैक्ट करेगा तो धारा क्या होगी, प्लेट से फिलामेंट की तरफ बहेगी। इसलिए कहा, क्या कहा, और धारा प्लेट से फिलामेंट की ओर बहने लगती है, इसे प्लेट धारा कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं, प्लेट धारा। तो ये दो चीज आप याद रखिएगा, अंतराकर्षी आवेश क्या है और प्लेट धारा क्या है। प्लेट धारा वही है जब ये अट्रैक्ट करता है नेगेटिव चार्ज को, इस प्लेट पर का जो पॉजिटिव चार्ज है वह जब इसको अट्रैक्ट करता है तो धारा प्लेट से फिलामेंट की तरफ बहने लगती है, मतलब एनोड से कैथोड की ओर धारा बहने लगती है। और इसी घटना को क्या कहा जाता है, प्लेट धारा। तो अब आपसे पूछेगा कि अगर एनोड से कैथोड की ओर धारा बहती है तो क्या कैथोड से एनोड की ओर बहती है? एकदम सीधा कहना है, नहीं बहती है, है ना। ये वॉल्व है और वॉल्व में हमने क्या कहा कि वो जो एक दरवाजा एक खिड़की की तरह होता है जो इधर से जाएगा और लॉक हो जाएगा, तो जब धारा उधर से इधर आएगी और बंद हो जाएगी। इसलिए इसमें अगर दो कनेक्शन कहा जाए तो कि मतलब कि इधर से कैथोड से एनोड की ओर, तो वो गलत बात होगी। ये हमेशा प्लेट से फिलामेंट की तरफ होगी, एनोड से कैथोड की ओर धारा बहेगी। एकदम दिमाग में अच्छी तरह से सेट करके रख लीजिए कि हमेशा क्या होगी, एनोड से कैथोड की ओर ही धारा बहेगी। दूसरा इसमें कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि यह एक वॉल्व है और इसमें ये एक तरफ से एक खिड़की दरवाजा जो भी है उसमें एक तरफ से जाने का रहता है और जैसे इन कीजिएगा वो लॉक हो जाता है। तो वैसे ही सिस्टम इसमें भी होता है, ठीक है ना। और प्लेट से तंतु की ओर धारा बहने लगती है, इसे प्लेट धारा कहते हैं। अब हुआ कि डायोड का इस्तेमाल, डायोड के बारे में हम लोग इतना कुछ समझ लिए, अब डायोड का यूज क्या है, है ना, इसका इस्तेमाल क्या है। तो इसका जो उपयोग होता है, डायोड वाल्व का उपयोग दिष्टकारी के रूप में होता है, है ना। इसका उपयोग किसमें होता है, तो दिष्टकारी के रूप में, दिष्टकारी, दिष्टकारी जिसको हम लोग रेक्टिफायर बोलते हैं, है ना। ये क्या हो गया, रेक्टिफायर, दिष्टकारी या रेक्टिफायर के रूप में किया जाता है, रेक्टिफायर के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसका, डायोड वाल्व का। एक इस्तेमाल ये हो गया। दूसरा क्या होता है, आ, मतलब कि जब रेक्टिफायर में इस्तेमाल होगा तो अर्थात इसके द्वारा प्रत्यावर्ती धारा को है ना, दिष्ट धारा में बदला जाता है। क्या किया जाता है, प्रत्यावर्ती धारा को, प्रत्यावर्ती धारा या जिसको आप एसी करंट कहते हैं, है ना, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलता है। ये प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा मतलब डायरेक्ट करंट, है ना, एसी को डीसी में बदलता है या में बदला जाता है, बदला जाता है, मतलब एसी करंट को डीसी करंट बदलने का मेन काम जो है डायोड का ये उपयोग होता है। ये एक रेक्टिफायर के रूप में काम हो, इस्तेमाल होता है और प्रत्यावर्ती धारा एसी धारा को दिष्ट धारा में बदला जाता है। अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में चेंज की जाती है, किसके द्वारा, ये डायोड वाल्व के द्वारा, जो आप अभी पढ़ रहे थे। तो ये इसका इस्तेमाल भी हो गया। और क्या होता है डायोड आज अब क्या होने लगा, ये लगभग 1901 में इसका आविष्कार 1904 में हुआ ना, तो 1960 लगभग में यह जो है बंद हो गया। इसका प्रचलन डायोड बल्ब का धीरे धीरे 1960 ईस्वी तक आते आते खत्म हो गया। और इस अब इसके जगह पर क्या होने लगा, पीएन जंक्शन का इस्तेमाल होता है, है ना, PN junction, PN junction semiconductor या अर्धचालक जो होता है, है ना, अर्धचालक या सेमीकंडक्टर जो बोलिए, इसका इस्तेमाल अब ज़्यादा होने लगा। अब जो है डायोड का, डायोड को हटा दिया, लेकिन फिर भी जो है अभी भी पुराना जो आपका टीवी वगैरह होगा, रेडियो सब होगा 60-70 साल पहले का, उसमें जो है अभी भी इसका इस्तेमाल होता है इस डायोड का। लेकिन अब इसके जगह पर पीएन जंक्शन का इस्तेमाल होता है, है ना। ये डायोड बल्ब जो है वो थोड़ा साइज में बड़ा होता था और उसमें हीट होना पड़ता था, बहुत सारा प्रोसेस होता था, लेकिन पीएन जंक्शन जो है उससे शॉर्ट फॉर्म में है और लंबे समय तक चलता है, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए इसका इस्तेमाल भी इसमें होना शुरू हो गया, है ना। और आकार में ये बड़ा होता है और इसमें जो है ना विद्युत चार्ज भी ज़्यादा खर्च होता था, किसमें, डायोड बल्ब में, इसलिए 1960 दशक चला, उसके बाद पीएन जंक्शन इसका स्थान ले लिया। इसका जो सिंबल है वो आप जानते ही हैं, ये जो है इसका सिंबल है, किसका, डायोड का। तो यह भी बात आप याद रखिएगा, ये डायोड का सिंबल होता है इस तरह से, ठीक है ना। और इसमें क्या होता है, एक चीज है एलईडी, लाइट इमिटिंग डायोड, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। थोड़ा सा इसको मिटाना होगा हमको। या एक बात समझिए, यहाँ पर जो कैथोड से जो ये ये वाला जो फिगर है, इसी फिगर में अगर यदि आप ऐसा बना देंगे, ये देखिए ये कांच का वैक्यूम हो गया है ना, इसमें आपका जो यहाँ पर प्लेट लगा और ऐसे, ठीक है ना, तो यहाँ आपका ये कैथोड है।